So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ। आपके soulmate कौन है, ओके, क्या आप उनसे मिल चुके हो या नहीं, मीन्स आज हम आपके soulmate के बारे में सब कुछ जानेंगे। ओके, सो यहाँ पे first pile temptation cards, and अगर आपके नेम के इनिशियल्स ए से लेके एम के बीच में तो आपके लिए फर्स्ट पाइल है। और यहाँ पे स्टार कार्ड, और अगर आपके नेम के इनिशियल्स है एन से लेके जेड के बीच में तो आपके लिए सेकंड पाइल है। ओके, सो दोनों ही पाइल्स आपके सामने हैं। इट्स ऑन यू, आपको क्या चूज करना है इंट्यूटिवली या फिर अपने नेम के initials. Okay and guys also आपके soulmate आपको कब और कैसे मिलेंगे, एंड गाइस soulmate होता क्या है, है ना, कुछ लोगों को तो यही नहीं पता होगा। सो इंट्रो में मैं नहीं बताऊंगी, जस्ट स्टार्टिंग में जब मैं रीडिंग की हर एक पाइल की रीडिंग करूंगी तभी मैं बताऊंगी, ठीक है। एनीवेज गाइस, अगर आप न्यू हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। पर्सनल रीडिंग अगर आपको किसी भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो ऊपर। ओके, सो स्टार्ट कर लेते हैं गाइस आपकी रीडिंग को फर्स्ट पाइल से, जी भी टेम्पटेशंस कार्ड को पिक किया है। सो फर्स्ट पाइल, यहाँ पे अगर आपने टेम्पटेशंस कार्ड को पिक किया है या फिर आपके नेम के इनिशियल्स ए से लेके एम के बीच में आते हैं गाइस, तो आपके लिए थी फर्स्ट पाइल। ओके, सो यहाँ पे गाइस आपके soulmate कौन है, आज हम ये क्वेश्चन है हमारा, ठीक है। सो फर्स्ट पाइल, यहाँ पे सोलमेट्स क्या होता है, सोलमेट्स की डेफिनेशन क्या होती है। सो सोलमेट्स वो होते हैं जो आपको लाइक फील हो कि यस ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट पर्सन है, आपको अंदर से उसके लिए फीलिंग्स हो, ठीक है। मतलब होता है ना कुछ लोगों के लिए हमारे लिए बाहर बाहर से फीलिंग होती है, बट नहीं, ये हमारे अंतर मन से ही फीलिंग होती है। लाइक पहली बार अगर आप किसी पर्सन को मिलेगा और आपको लगे कि अपनापन सा फील हो रहा है आपको, तो वो पर्सन आपका soulmate है, ठीक है। एंड ऑल्सो आप दोनों की थोड़ी थोड़ी सी लाइक चीज़ें मिक्स मैच करेंगे, ठीक है। लाइक खाने का कुछ ना कुछ, या फिर आपको पसंद होगा, ठीक है, आपको जो पसंद है उनको भी पसंद हो सकता है। एंड सोलमेट्स गाइज ऐसे होते हैं कि yes heart to heart conversation करना इसमें मतलब होता है ना अनिवार्य है यहाँ पे, लाइक इंपॉर्टेंट है यहाँ पे ये वाली चीज़ तो, ठीक है कि हाँ हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन ये करते हैं, कुछ भी बात छिपाते नहीं हैं एक दूसरे से, जो मन में है वो लाइक ट्रांसपेरेंसी रखते हैं अपने रिश्ते में, एक दूसरे से प्यार की भावना के साथ आगे बढ़ते हैं, ठीक है, रिलैक्स एनर्जी में रहते हैं। लाइक जो लड़ाई झगड़ा हो, जहाँ पे फाइट्स वगैरह हो, वो टॉक्सिक टॉक्सिक रिलेशनशिप्स होते हैं, ठीक है। वहाँ कार्मिक लाइक डेट होता है हमारा पास्ट लाइफ का। कार्मिक soulmate भी होते हैं जिनके साथ हमारा कार्मिक डेट होता है पास्ट लाइफ का। सो वो अलग चीज़ है। बट सोलमेट्स वो होते हैं, लाइक आपके मम्मा भी हो सकती हैं ये soulmate जिनसे आप दिल से दिल की बात कर पाओ, ठीक है। आपके पापा भी हो सकते हैं, आपके दादी दादा जो भी, ठीक है, कोई भी हो सकता है, एक छोटा सा बच्चा भी हो सकता है। एंड यस, आपके रिलेटिव्स में कोई हो सकते हैं, कोई भी गाइस, आपका लव रिलेशनशिप में भी आपके कोई पार्टनर soulmate हो सकते हैं। सो, यहाँ पे कौन है ये पर्सन, कब तक आपको मिलेंगे, ठीक है, कितने सोलमेट्स हैं आपके इस लाइफ टाइम में। सो, आज हम इसी टॉपिक के ऊपर रीडिंग करेंगे, ठीक है। सो, यहाँ पे टेम्पटेशंस कार्ड गाइस, जितने भी आपके सोलमेट्स मिलने वाले हैं ना, ये बहुत ओवर पैशनेट होने वाले हैं, डेविल की एनर्जीज में रहेंगे, टेम्पटिंग एनर्जीज में रहने वाले हैं। चाहे ये मटीरियली टेम्पटेशंस हैं, इनके अंदर मटीरियल चीज़ों की टेम्पटेशंस हैं, चाहे ये अपने करियर को बनाने के लिए टेम्पटेशंस हैं, चाहे ये लव लाइफ के लिए टेम्पटेशंस हैं, मीन्स अंदर से है ना कि यस ये चाहिए मुझे और ये चाहिए ही चाहिए। सो, यहाँ पे मुझे वो चीज़ दिख रही है। फाइनेंशियल इश्यूज जितने भी आपको अपने सो, आपके soulmate, चाहे कार्मिक soulmate हो चाहे soulmate हो, जितने भी आपको मिलेंगे गाइज वो बहुत रिच अबंडेंट फैमिली से ही मिलने वाले हैं। कोई भी नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली नहीं मिलने वाली है आपको। मतलब होता है ना, हायर मिडिल क्लास हो सकते हैं या फिर रिच पर्सन जो होते हैं वही आपके सोलमेट्स दिख रहे हैं मुझे। टेम्पटेशंस एंड थर्टीन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, तेरह नंबर या फिर चार नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है, one number three number also important for you. And यहाँ पे गाइज ये दिख रहा है लेजीनेस, ओके। ये जो भी आपके सोलमेट्स होंगे इनके सपने तो बहुत बड़े बड़े होंगे, बट ये थोड़े से लाइक होता है ना लेजी टाइप एनर्जीज में रहने वाले होंगे। इनके पास हर एक चीज़ होगी, हर एक लाइक जो भी चाहेंगे हर एक चीज़ होगी इनके पास, ठीक है, पैसा, घर, गाड़ी, बंगला, ठीक है। बट इनके पास क्या चीज़ की कमी होगी, लव की, और ये आप उनको प्रोवाइड करोगे। जितने भी लोग आपको मिलेंगे उन सभी को लाइक होता है ना कि यस प्यार किया, प्यार का भाव है उनके पास, ठीक है, प्यार की कमी है उनके पास, तो वो आपको प्रोवाइड करनी पड़ेगी उनको। सो, जो भी आपके सोलमेट्स आने वाले हैं, ठीक है, सोलमेट्स आपके एंजल्स के रूप में भी आ सकते हैं, एंजल प्रोटेक्शन आपको प्रोवाइड की जाएगी यहाँ पे। एंड यहाँ पे उनके लाइक पंख है ना, जैसे पंख हैं बट वो उड़ नहीं रहा पंक्षी, ठीक है, लाइक या जे जो भी एंजल है, ठीक है। सो यहाँ पे उड़ नहीं रही। एंड फॉर फिफ्टीन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, सिक्स नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। सिक्स नंबर वैसे भी वीनस का माना जाता है, six number also love and harmony से शो किया जाता है। सो ये जो भी सोलमेट्स होने वाले हैं आपके, ये बहुत ज़्यादा लव एंड हार्मनी फील करने वाले हैं आपके साथ। सो यहाँ टैरो के थ्रू आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं ये देख लेते हैं हम।
ओके, सबसे पहला कार्ड ही आपके लिए टेन ऑफ स्वॉर्ड्स का आ चुका है। बाकी गाइज जो भी आएगा रीडिंग में मैं आपको वही बताऊंगी। Okay, and thank you so much guys जिन्होंने भी अपने लिए पर्सनल रीडिंग्स बुक करवाई हैं, जिनकी भी मैं पर्सनल रीडिंग्स दे चुकी हूँ। Thank you, thank you everyone. I hope आपकी लाइफ में और भी, अ, लाइक होता है ना blessings आपको सेंड करे यूनिवर्स। सो यहाँ पे है ten of air card. Okay, wait a minute. And also यहाँ पे कार्ड मीन्स टेम्परेंस कार्ड है यहाँ पे, सॉरी जजमेंट कार्ड है यहाँ पे, हर्मिट कार्ड है यहाँ पे। ओके, कौन है आपके soulmate? बट यस, जो कब आएंगे आपकी लाइफ में ये हम लास्ट में देखेंगे। ओके, सो यहाँ पे आपके लिए ओ my god nine of swords, ten of swords और नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स दोनों ही स्वॉर्ड्स की एनर्जीज आई हैं यहाँ पे। सो जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, वर्गो साइन आपके लिए, ओ my God. सो यहाँ पे क्या आएगा इस five of swords mean five of air. Okay, so swords की एनर्जीज बहुत ज़्यादा यहाँ पे है। I think bottom of sorry यहाँ पे लास्ट कार्ड का है strength card, bottom of deck यहाँ पे है three of pentacles, middle energies क्या है यहाँ पे two of fire. Okay, so guys ये जो भी soulmates होने वाले हैं आपके, मैं पहले तो बात बता दूँ ये कि बहुत ज़्यादा मेंटली जब आप ना स्ट्रेस फील करोगे ये तभी आपको मिलने वाले हैं, ठीक है, ऐसे ही नहीं आएंगे। जब आपको लगेगा आप अकेला फील कर रहे हो, आप बिल्कुल ही लाइक अपनी लाइफ की आस छोड़ चुके हो ना कि कुछ होगा आपका लाइफ में, तब ये soulmates आपकी लाइफ में हेल्प करने के लिए आएंगे। वैसे नहीं आएंगे बट हाँ तब ज़्यादा ज़रूरी, मतलब भागे भागे चले आएंगे ओके आपकी तरफ। Eight of sword, sorry nine of swords और टेन ऑफ स्वॉर्ड्स का आना तो ग्रोथ शो कर रहा है। किसी ना किसी सिचुएशन में आप बहुत ज़्यादा स्टक थे, ठीक है, लाइक स्ट्रेस थे, रात रातों की नींद आपकी उड़ी हुई थी, वो सिचुएशन ही ख़त्म हो गई। जब आपके soulmate आएंगे वो सिचुएशंस ही ख़त्म हो जाएंगी, ठीक है। एंड थोड़े नेगेटिव थॉट्स बहुत, मतलब थोड़े नहीं बहुत ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव थिंकिंग यहाँ पे दिख रही है किसी ना किसी की, या आपकी हो सकती है या आपके soulmates की हो सकती है, बट यहाँ पे मुझे ज़्यादातर ये एनर्जीज आपकी फील हो रही है। आप थोड़े नेगेटिव हो जाते हो, थोड़े नहीं बट येस बहुत ज़्यादा, ओके, क्योंकि यहाँ पे तीन कार्ड आए हैं स्वॉर्ड्स के, तो आपकी लाइफ में तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे यही शो हो रहा है कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं मेंटली कन्फ्लिक्ट्स चलते रहते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड एनर्जीज में रहते हो आप लोगों के। एंड यहाँ पे कार्ड है तो टेम्परेंस की एनर्जीज है, तो ये शो कर रहा है आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं पेशेंस की ज़रूरत है यहाँ पे। एंड जजमेंट आपको ज़रूर मिलेगी गाइज, ओके, आपको ज़रूर जजमेंट मिलेगी यहाँ पे। एंड कहीं ना कहीं गाइस आपके जो सोलमेट्स हैं वो अकेला रहना पसंद करते हैं और अपने काम के ऊपर फोकस करना जानते हैं, ठीक है, अपने काम के ऊपर फोकस करके रखते हैं। यहाँ पे स्ट्रेंथ कार्ड है, सो स्ट्रेंथ प्रोवाइड की जा रही है आपके सोलमेट्स की तरफ से आपके लिए। सो जो भी है यहाँ पे तो वो आपको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेंगे, चाहे वो एक एक पर्सन करके आए, चाहे वो साथ में आ जाए, बट येस वो आपको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने का लाइक पावर देंगे, ठीक है। आपको लाइक आप जिस भी सिचुएशन में फंसे हुए हो उससे बाहर निकल आओ ईजीली। आपके लिए लियो साइन इंपॉर्टेंट होता है, वर्गो साइन इंपॉर्टेंट होता है, Sagittarius and Gemini, Libra, Aquarius most important राशियां हैं। यहाँ पे कहीं ना कहीं आपकी सोलमेट्स के साथ फाइट्स भी हो सकती हैं। Okay, so I don't know guys, मुझे अचार सुना, ठीक है, अचार एंड uh, ऑल्सो अभी मुझे शिव जी और पार्वती जी दिख रहे हैं, ठीक है, अभी आइज क्लोज की, तो आई थिंक uh, शिव शक्ति या फिर जिसको हम कहते हैं इम्बैलेंस हो जाना एनर्जीज, उसको नहीं होना, बैलेंस एनर्जीज में रहना, यन और यांग एनर्जीज। शिव शक्ति यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट मैसेज देना चाहते हैं आई थिंक, है ना, soulmate की एनर्जीज में। सो आई थिंक वो आपको बोलना चाहते हैं कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं आप लोग, मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसा फील हो रहा है कि आप शिव भक्त हो सकते हो, माँ पार्वती के भक्त हो सकते हो, ठीक है, शिव शक्ति के भक्त हो सकते हो, या आपको अचार खाना है, आई डोंट नो गाइस, जिनको यहाँ पे जिनका पसंद है, मतलब जिनको पसंद है उनके लिए तो ये इंपॉर्टेंट राशि, इंपॉर्टेंट पाइल है, ओके, बिकॉज यहाँ पे मुझे अचार दिखा तो पता नहीं क्यों, वैसे तो हमने हमने तो कोई नहीं खाया है ना, बट यस मेरी इंट्यूशन ने यहाँ पे मैसेज दिया तो आपको मैंने बताना चाहा। आपके लिए guys middle of the energies two of wands card है, आप पेशेंस रखे हुए हो, ठीक है, वेट कर रहे हो अपने soulmate के आने का अगर आप सिंगल हो, मतलब जो लोग सिंगल हैं उनके लिए था ये मैसेज, ओके। एंड आपको कहा जा रहा है बस पेशेंस रखो, आपकी तरफ आपके पार्टनर ज़रूर आएंगे, okay. And three of pentacles है ये, यहाँ पे आपको बॉटम ऑफ द डेक का थ्री ऑफ पेंटिकल्स है। ये पर्सन आपकी लाइफ में तभी आएंगे या तो वर्क रिलेटेड इश्यूज आपसे बातचीत करने आएंगे, या इनको लाइफ में कुछ ना कुछ उलझ गया उस टाइम आएंगे, या फिर गाइज ये पर्सन आपको बिजनेस करियर में बहुत हेल्प करने वाले हैं, ओके। थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज हैं यहाँ पे। सो, यहाँ से देख लेते हैं गाइज आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं।
ओके, सो यहाँ पे थर्ड चक्रा आर्केंजल चैमुआल। सो आपको यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि आपका थर्ड चक्रा एक्टिवेट हो जाएगा जब भी आपके soulmate आएंगे। मीन्स आपकी विल पावर बहुत स्ट्रांग हो जाएगी, आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज हो जाएगा, आपका क्राउन चक्रा ओपन होता हुआ दिख रहा है या एनर्जाइज होता हुआ दिख रहा है, आपका हार्ट चक्रा हील होता हुआ दिख रहा है आपके soulmate के आने के बाद। ओके, सेकेंड चक्रा आर्केंजल एरियाल की एनर्जी है, ये शो करना चाहते हैं कि यस आपके जो इमोशनल फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं आपके, वो यहाँ पे आपको हील करने की ज़रूरत है यहाँ पे। ओके, एंड ऑल्सो ये जो भी आपके, मैंने बोला ना, आपके जो भी सोलमेट्स होने वाले हैं बहुत अबंडेंट होने वाले हैं, अबंडेंट फैमिलीज से आने वाले हैं, ठीक है। ऐसी फैमिली से आएंगे जो बहुत ज़्यादा अबंडेंट है, ठीक है, जिन जिन फैमिलीज में कोई नहीं, कोई भी money इश्यूज नहीं है, ठीक है। एंड यस, खुद भी ये बिजनेसमैन हो सकते हैं, बिजनेस लेडी हो सकते हैं। एंड ओ माय गॉड, मैंने कहा ना यिन और यांग एनर्जीज फील हो रही हैं, और यहाँ पे आप देख सकते हो भगवान शिव की एनर्जीज, शिव शक्ति बोला था मैंने, और यहाँ पे यिन और यांग एनर्जीज आपके लिए आ चुकी हैं, हाजिर हो चुकी हैं। सो डेफिनेटली आपकी लाइफ में गाइस बैलेंस क्रिएट करने की इस टाइम ज़रूरत है। ओके, एंड ऑल्सो यहाँ पे आपके वाटर और फायर का mixture. And guys man holding a coin card यही शो कर रहा है कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं वही पर्सन आना है जो बहुत रिच अबंडेंट फैमिली से है एंड ऑल्सो खुद भी बहुत अच्छा अर्न कर रहे हैं। एंड यहाँ पे bottom of deck guys community card. So ये सबसे पहले तो यही शो कर रहा है कि सेलिब्रेट करना पसंद है इस पर्सन को हर एक चीज़ को, बट ये अकेले रह के सेलिब्रेट करना। एंड ऑल्सो आपके कज़न्स, ब्रदर्स, ऐसे भी ये पर्सन soulmate हो सकते हैं, चाहे गर्ल है चाहे बॉय, मैं पर्सन बोल रही हूँ, बट यहाँ पे यही ये चीज़ है, ठीक है। सेवन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, thirty two, twenty two, thirty seven, three, forty three, thirty six, nine, seven, four, ten, one. Okay, ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सो, यहाँ पे गाइस हंड्रेड परसेंट ये पर्सन अबंडेंस फैमिली से है, अबंडेंट फैमिली से है एंड ऑल्सो खुद भी बहुत अच्छा अर्न कर लेते हैं। एंड ये जो भी सोलमेट्स, मतलब एक पर्सन नहीं है यहाँ पे, चार पांच पर्सन्स तो मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं जो आपके soulmate हैं, ठीक है। कुछ लोग soulmate, कार्मिक soulmate हो सकते हैं, बट यस ये एनर्जीज है। सो, यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए कौन सी जोडियक, हाउस या फिर प्लानट आपके लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं आने वाले टाइम में।
ओके, सो वर्गो राशि, कन्या राशि यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। यहाँ पे मरकरी बहुत इंपॉर्टेंट ग्रह हो सकता है आपके लिए। ओके, मरकरी मीन्स आपका बुध ग्रह। एंड यस, आपको ये बोला जा रहा है, ये गाइस आपके work related like daily work होता है ना, लाइक आपकी गवर्नमेंट जॉब लगने के चांसेस को शो करता है अगर यहाँ पे जुपिटर और सैटर्न आके बैठ गया। सो, यहाँ पे यही शो कर रहा है, the energy around you is dutiful, hesitant and humble with a discriminating, diligent and painstaking ear. Okay, so यहाँ पे गाइस वर्गो राशि इंपॉर्टेंट हो सकती है आपके लिए। Okay, and bottom of deck Leo, wow. या फिर आपका गाइस पाइसेस असेंडेंट हो सकता है जिसके सिक्स्थ हाउस में, अ, लियो साइन आता है, ठीक है, फाइव नंबर लिखा रहता है। या फिर गाइस आपके फिफ्थ सॉरी सिक्स नंबर के चार्ट में आपके लिए फाइव नंबर लिखा होगा वहाँ पे, ठीक है। सो वो लियो राशि ही हो सकते हैं या लियो मून हो सकते हो आप लोग। सो लियो मून राशि यहाँ पे आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकती है। सो लियो स्काइज बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी को शो करते हैं। सो स्ट्रॉन्ग भी होने वाले, ब्रांडेड क्लॉथ्स पहनना, छोटी छोटी चीज़ें पसंद नहीं है, बड़ी बड़ी चीज़ों की यहाँ पे विश है माइंड में, ओके, दिल में और दिमाग में। सो वो आपकी विश पूरी होते हुए दिख रही है, ठीक है। सो यहाँ पे गाइडेंस आपके लिए मैं देख लेती हूँ क्या है लास्ट में। उसके बाद गाइस ये पर्सन कब तक आएंगे ये मैं आपको बता दूंगी। ओके, सो हॉरस आए हैं यहाँ पे। हॉरस यही शो करना चाहते हैं, कॉस्मिक गेटवेज आपके लिए ओपन हो चुके हैं। Your thoughts are magnetic and powerful, आपके जो थॉट्स हैं वो मैग्नेटिक हैं, बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं। And miraculous changes are occurring. So miracles आपकी लाइफ में होते हुए आपको दिखेंगे। एंड ग्रीन तारा माई है यहाँ पे, सुप्रीम प्रोटेक्शन आपको प्रोवाइड की जा रही है। You are protected, cords are being cut. आप प्रोटेक्टेड हो गाइस, कॉर्ड्स आपकी कट कर दी गई हैं, ठीक है। एंड ट्रस्ट रखो, लिमिटेशंस के बियॉन्डली भी आपकी दुनिया होती है, ठीक है। सो यहाँ पे अगर आपने लिमिटेशंस अपने लिए सेंड सॉरी लिमिटेशंस अपने लिए रखी हुई हैं कि यस इससे बाहर नहीं जाना है, यही खाना है, ये नहीं खाना है, ठीक है। सो यहाँ पे भगवान गणेश हैं, लॉर्ड गणेश आपको यही बोलना चाहते हैं कि यस आपकी लाइफ में इन्फिनाइट अबंडेंस आपको देखने को मिलने वाली है। एंड ऑब्स्टेकल्स आपकी लाइफ से रिमूव किए जाएंगे, spiritual support and connections increase हो रहे हैं यहाँ पे।
ठीक है। सो यहाँ पे गाइज लास्ट कार्ड है आपके लिए, मैरी मैगडलीन। सो आप गाइज टीचिंग फील्ड में हो सकते हैं, आपके soulmate टीचर हो सकते हैं, टीचिंग फील्ड में हो सकते हैं, या फिर बहुत नॉलेजेबल हो सकते हैं। आपके पास या आपके पार्टनर के पास कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो सकती है जो आपको शेयर करनी पड़ सकती है, ठीक है। फॉलो करिए अपनी इनर कॉल को, ये भी आपको बोला जा रहा है। एंड ऑल्सो अंतर मन को अपने फॉलो करो, don't let anything stop you. So किसी भी चीज़ को अपने आप को रोकने मत दो, ओके। सो यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं। ओके, सो यहाँ पे six of pentacles card, ten of pentacles, wow. So guys एक कार्ड खुद ही आ चुका है आपके लिए, किंग ऑफ स्वॉर्ड्स। सो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट ये पर्सन इसी साल के टेंथ मंथ में आ सकते हैं आपके जो soulmate हैं, या फिर गाइज आपकी इसी साल के सिक्स्थ मंथ में आ सकते हैं जो कि चल रहा है हमारा जून। ओके, सो ये ईयर इंपॉर्टेंट हो सकता है। एंड ऑल्सो यहाँ पे किंग ऑफ स्वॉर्ड्स है, बट येस जो, अ, मैस्कुलाइन एनर्जीज में होगा वो बहुत ज़्यादा लाइक होता है ना गुस्सा या फिर एंगरनेस या फिर स्ट्रेट फॉरवर्डली बात करना, ओके, ये सब चीज़ें शो करते हैं फिर, ठीक है। सो यहाँ पे आपके जो soulmate हैं, so guys next six months, next ten months अभी से, या फिर नेक्स्ट सिक्स डेज और ten days, next six hours ten hours हो सकता है कोई प्रपोजल ही मिल जाए उससे, ठीक है आपको। बट येस आपकी तरफ कोई ना कोई पर्सन आ रहे हैं, वो आपके soulmate ही होने वाले हैं, ओके। एंड वो बहुत इमोशनल लविंग केयरिंग एनर्जीज में रहने वाले हैं, फादर ऑफ कप्स की एनर्जीज। एंड ऑल्सो दूसरी साइड उनकी होगी कि यस या तो आपकी तरफ दो soulmate आ जाएंगे एकदम से, या फिर एक ही पर्सन में ये दोनों ही एनर्जीज हो सकते हैं। एक तरफ बहुत ज़्यादा ही गुस्सा है, एक तरफ बहुत ज़्यादा अच्छे से, अ, आपके साथ प्यार से बात करना, ओके। सो एनीवेज गाइस अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye guys. And reading को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना। एंड अभी के लिए इतना ही। So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सब लोग गाइस? I hope आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो सेकेंड पाइल, जिन्होंने भी स्टार कार्ड को पिक किया है या फिर जिनके भी नेम के इनिशियल्स एन से लेके जेड के बीच में आते हैं, तो आपके लिए थी सेकेंड पाइल। सो गाइस यहाँ पे आपके लिए मैं हम देखेंगे आपके soulmate कौन है, कब तक आपके soulmate आपकी तरफ आएंगे, आपकी लाइफ में एंट्री करेंगे, ठीक है। सो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर रीडिंग कर रहे हैं। और गाइज यहाँ पे स्टार कार्ड है। सबसे पहले स्टार कार्ड गाइज, सबसे पहले तो एक मीन्स चार कार्ड सबसे पहले तो एक्वेरियस साइन को शो करता है, मीन्स कुंभ राशि। ओके, जिनकी भी कुंभ राशि है गाइज उनके लिए इंपॉर्टेंट रीडिंग होगी। ओके, एंड ऑल्सो ये सोशल मीडिया ऐप्स के ऊपर अगर आप हो गाइस, या मैं मुझे ऐसा लग रहा है जो भी आपके सोलमेट्स होने वाले हैं ये सोशल मीडिया ऐप्स के थ्रू ही आपको मिलने वाले हैं, या फिर ये सोशल मीडिया ऐप्स पे बहुत ज़्यादा पॉपुलर होने वाले हैं। ओके, आपके सोलमेट्स। ओके, सेवनटीन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है या फिर एट नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है। एंड यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि यस, जैसे फैशन डिज़ाइनर होता है ना, वो यहाँ पे एनर्जीज दिख रही हैं। आपके पार्टनर ऐसे हो सकते हैं, आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ उनके अंदर हो सकती है, आर्ट्स की क्वालिटीज़ उनके अंदर हो सकती है, ठीक है। सो आर्टिस्ट हो सकते हैं, फैशन डिज़ाइनर हो सकते हैं, ऐसी एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं। या उनको अपने क्लॉथिंग सेंस का बहुत ज़्यादा लाइक ख्याल होगा, मतलब अपने क्लॉथिंग सेंस के ऊपर बहुत अच्छे से काम करना जानते होंगे। एंड फुल मून की एनर्जीज बहुत इंपॉर्टेंट होगी इनके लिए। फुल मून जब भी आता होगा इनके लिए, या तो इनका मूड स्विंग्स होते होंगे या फिर इनकी लाइफ में पॉपुलैरिटी आती होगी फुल मून के टाइम पे, मतलब इनकी लाइफ चेंज होती होगी हर एक फुल मून के बाद। सो लाइक एक फुल मून है इस month twenty first June, like for example इस फुल मून पे कुछ इनकी लाइफ में चेंज आया, then next month full moon आया, उस पर भी इनकी लाइफ में कुछ ना कुछ चेंज आया। सो ये इनकी लाइफ में बहुत कुछ होने वाला है एंड बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये पर्सन दिख रहे हैं आपके लिए। एंड यस, ये फेमस हो सकते हैं, नेम फेम इनके पास हो सकता है, इनकी बहुत पॉपुलर भी हो सकते हैं अपने आसपास के इलाके में या फिर कोई ना कोई सोशल मीडिया ऐप्स के थ्रू। ओके, सो यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए आपके soulmate कौन है guys, who is your soulmate. Okay, सबसे पहला ही कार्ड गाइस यहाँ पे सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स का आ चुका है। ओके, देन आपके लिए है पेज ऑफ अर्थ की energies. Okay, great. And also guys यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज हैं, seven of fire mean seven of wand guys, seven seven number आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। वैसे भी यहाँ पे सेवनटीन नंबर था आपके लिए, सो सेवन नंबर तो इम्पोर्टेंट हो ही गया, या फिर एट नंबर या फिर वन नंबर। जनवरी, जुलाई या फिर अगस्त नंबर आपके लिए, अगस्त मंथ आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। एस ऑफ फायर है, मीन्स एस ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जीज आई हैं आपके लिए। एंड लास्ट कार्ड है यहाँ पे एम्परर। ओके, सो कौन है गाइज आपके soulmate, who is your soulmate and also ये पर्सन कब तक आपको मिलेंगे। ओके, सो यहाँ पे बॉटम ऑफ डेक है eight of pentacles. Middle energies क्या है यहाँ पे, Eight of cups, oh my god guys, seven seven की एनर्जीज हैं एंड यहाँ पे एट एट की भी एनर्जी। आप एक चीज़ देखिए, सेवन सेवन के एलिमेंट्स कौन से आए हैं? Swords and wands, okay. And eight eight के स्वॉर्ड्स एंड वॉन्ड्स तो आए ही नहीं हैं, इनमें आया है पेंटिकल और यहाँ पे है कप्स, ओके। सो यस, आपकी लाइफ में चेंज दिख रहा है और अल्टीमेट चेंज दिख रहा है। मतलब ऐसा नहीं है कि उसी चीज़ को आप कर रहे हो दोबारा चेंज करके, नो, आपकी लाइफ में बिल्कुल चेंज होगा, हर एक लाइफ स्टाइल में चेंज हो जाएगा, आपकी हर एक चीज़ में चेंज मुझे यहाँ पे दिख रहा है। या ये जो soulmate है, ये पर्सन अपनी लाइफ में न्यू मून के बाद बहुत सारे चेंजेस लेके आते हैं। अगर ये पर्सन न्यू मून से पहले लाइक होता है ना, बहुत ज़्यादा गिल्टी फील कर रहे हैं, इनको लग रहा है कि इन्होंने किस, किसी ने इनको धोखा दे दिया है, ये लड़ रहे हैं हर एक सिचुएशन में, हर एक किसी के साथ लड़ रहे हैं, है ना, लाइक इनके फैमिली वालों के साथ ये लड़ रहे हैं किस सिचुएशन को लेकर। बट आफ्टर फुल मून इनके लाइफ में ये चेंज आएगा कि ये अपने काम के ऊपर फोकस करने लग जाएंगे, अपने हार्ड वर्क करने लग जाएंगे, ओके। एंड ऑल्सो ये भी चेंज आएगा कि ये चीज़ों से मूव ऑन करना सीखेंगे उस टाइम, ठीक है, मतलब मूव ऑन कर जाएंगे उन सब चीज़ों से जिनकी वजह से ये लड़े हैं, है ना। सो ये सब चीज़ें यहाँ पे मुझे दिख रही हैं। एंड चेंज यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है आपकी लाइफ में, इंपॉर्टेंट चेंज है, हो सकते हैं ये। एंड फाइनेंशियली अबंडेंस भी आपको देखने को मिलने वाली है इन्हीं सब चीज़ों की वजह से जो आप चेंजेस करते हो। So mid, mid energy, sorry mid energies बोल रही हूँ गाइज, यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जीज है and ace of wands. So wands की एनर्जीज यहाँ पे ज़्यादा दिख रही है। सो यस, आपके जो पार्टनर है वो बहुत ज़्यादा पैशनेट है, ओवर पैशनेट दिख रहे हैं उनकी एनर्जीज, ओके। एंड ऑल्सो यहाँ पे जो भी आपके soulmate हैं वो बहुत ज़्यादा एस ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जीज में रहना पसंद करेंगे। न्यू बिगनिंग्स उनको चाहिए हर एक चीज़ में, हर एक चीज़ टॉप नॉच चाहिए उनको, ठीक है। सो ये सब चीज़ें मुझे दिख रही हैं। एंड एस ऑफ वॉन्ड्स यहाँ पे ये भी शो करता है कि आपके जो पर्सन होते हैं, जो भी आपके सोलमेट्स हो सकते हैं, वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैशनेट एनर्जीज में रहने वाले होंगे, फायरी एनर्जी होगी, थोड़ी गुस्से वाले भी हो सकते हैं, एंगरनेस भी उनके अंदर हो सकता है, ओके। बट ये चाइल्ड लाइक एनर्जीज उनके अंदर रहेंगी, बच्चों की तरह बिहेव करना, ठीक है, ये सब चीज़ें उनके अंदर हैं, यस रहने वाली हैं। एंड आपके लिए यहाँ पे और क्या एनर्जीज है, थ्री ऑफ पेंटिकल्स और also emperor card. So guys, ये पर्सन बिजनेस माइंडेड हो सकते हैं, बिजनेस हो सकता है इनका कोई ना कोई खुद का, मतलब जिसमें ये खुद एक बॉस हों, ठीक है, एक लीडर हों। एंड ऑल्सो यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके जो भी पार्टनर हैं ये आपको बिजनेस रिलेटेड चीज़ों की वजह से ही मिलने वाले हैं, क्वेरीज की वजह से ही मिलने वाले हैं, या फिर किसी ना किसी करियर फील्ड में आपने पार्टनरशिप्स की है और देन आफ्टर दैट आपके ये आपको पता लगा कि ये आपके soulmate ही हैं, ओके। सो ये एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं। एरीज साइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, एरीज लियो सेजिटेरियस यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, okay. New beginnings are there for you, नई शुरुआत यहाँ पे होते हुए दिख रही है आपकी लाइफ में, ओके, इन सब चीज़ों की। एंड ये पर्सन जो है, ये पर्सन आपकी लाइफ में नई शुरुआत ही लेके आ रहे हैं। ऑफ कोर्स गाइस, हर एक मंथ चेंज होना ये इजी नहीं है। सो ये पर्सन अपनी लाइफ में चेंजेस लेके आता है। कई बार अपना रूम को अगेन uh, मतलब होता है ना कि एक जगह दूसरी जगह कर दी, दूसरी जगह एक जगह कर, फर्स्ट जगह पे कर दी। सो ऐसे चेंजेस इनकी लाइफ में होते रहते हैं और ये करना पसंद करते हैं, ठीक है, इन सब चीज़ों को। सो, यहाँ पे गाइज यही एनर्जीज हैं आपके लिए। यहाँ से देख लेते हैं क्या आपके लिए ये पर्सन सोच रहे हैं इस टाइम पे, क्या थिंकिंग है इस पर्सन की आपके लिए। सो, यहाँ पे अगर six chakra archangel Metatron, archangel Metatron आपको यही शो कर रहे हैं कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं आपकी इंट्यूशन हाई हो सकती है इस पर्सन के आने के बाद, ठीक है। इस पर्सन के आने के बाद ही यहाँ पे आपकी इंट्यूशन हाई होते हुए दिख रहे हैं। आपका थर्ड चक्रा इंपॉर्टेंट यहाँ पे रोल प्ले कर रहा है। एंड एंजल ऑफ स्ट्रेंथ आपको यही शो कर रही है कि आपको स्ट्रेंथ बना के रखनी है अगर आपको लाइफ में आगे बढ़ना है किसी ना किसी सिचुएशन में इस पर्सन के साथ। एंड ये पर्सन आपको स्ट्रेंथ रखना कैसे है ये भी लर्न करवाएंगे। एंड ऑल्सो अगर आप अपनी लाइफ में किसी dark night of the soul से गुजर रहे हो, मतलब है ना, होता है ना कि कोई भी खुशी नहीं है, हैप्पीनेस नहीं है, बस लाइफ कट रही है, सो वो सब चीज़ें उससे बाहर निकाल के रोशनी की तरफ लेके लेकर आते हुए दिख रहे हैं आपको। ओके, सो यहाँ से देख लेते हैं और क्या एनर्जीज हैं आपके लिए। ओके, हॉस्टिलिटीज़ है यहाँ पे। सो कहीं ना कहीं फाइटिंग स्पिरिट आपके पार्टनर में हो सकती है, जो भी आपके सोलमेट्स हैं ये इसमें इन पर्सन्स में गाइज आपके लाइक uh, गुस्सा बहुत हो सकता है एंड ऑल्सो ईगो हो सकती है, ईगो हर्ट नहीं करने देते किसी को अपनी। सो, यहाँ पे एम्परर कार्ड भी यही शो कर रहा है, चाहे ये गर्ल है चाहे बॉय है, सेम मैसेज है गाइज सभी के लिए। Okay, and also happy family create करना चाहते हैं आपके साथ, या फिर अपनी हैप्पी फैमिली क्रिएट करना चाहते हैं आपके साथ मिलकर। ओके, एंड यहाँ पे हैप्पी फैमिली की एनर्जीज हैं, तो ऑफकोर्स अच्छी फैमिली से हैं गाइज ये पर्सन एंड आप भी। ओके, ये एनर्जीज मुझे यहाँ पे फील हो रही हैं। So bottom of deck action card की एनर्जी, एक्शन लीजिए गाइज, एक्शन लीजिए। यहाँ पे आपको यही बोला जा रहा है आपकी लाइफ में ये soulmate है, इससे उसी टाइम आएंगे जब आप एक्शन लोगे किसी ना किसी वजह से इनकी तरफ जाने का, या फिर ये उस टाइम आएंगे जब ये चाहेंगे सिर्फ, ठीक है। सो यहाँ पे आपके लिए सेवनटीन नंबर अगेन वही इम्पोर्टेंट नंबर आपके लिए हो सकता है। एंड ऑल्सो twenty six, four, twenty, two, fifty five या फोर्टी या फोर नंबर। ओके, ये नंबर्स आपके लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। सो, यहाँ से गाइज आपके लिए और देख लेती हूँ, आपके लिए एक साइन देख लेती हूँ, जोडियक साइन जो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है।
एक जोडियक साइन, प्लैनेट और हाउस जो आपके लिए इम्पोर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। ओके, ओ वाओ गाइस, सन की एनर्जीज हैं। ऑफ कोर्स यहाँ पे एम्परर कार्ड है, मैंने कहा फेमस हो सकता है, नेम फेम हो सकता है, और वो सन कार्ड ने हंड्रेड परसेंट बता दिया। और यहाँ पे वीनस की एनर्जीज हैं, लिब्रा साइन आ चुका है बॉटम ऑफ डेक। वीनस भी गाइस money को, अबंडेंस को, ठीक है, प्रॉस्पेरिटी को एंड एंजॉयमेंट को शो करता है। एंड यस, यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं फाइटिंग स्पिरिट आपके अंदर हो सकती है। एंड ऑल्सो सन कार्ड है तो डेफिनेटली हो सकती है। और सन और वीनस अगर साथ में बैठ के तो अच्छा नहीं माना जाता है किसी भी सिचुएशन में, चाहे वो आपके ऑफिस में हो चाहे आपके घर में हो, क्योंकि आपका लड़ाई झगड़ा फाइट्स चलते रहते हैं फिर ऐसे। एंड ऑल्सो यहाँ पे सन कार्ड गाइस सारी सारी धरती को चला रहा है। ओके, एंड ऑल्सो यहाँ पे ये भी आपको कहा जा रहा है कि आपकी लाइफ में लियो साइन भी इंपॉर्टेंट होता है। ओके, मैं सी this guys, पता नहीं क्यों मैं रुकी, शायद इसीलिए रुकी। सन और मून की एनर्जीज हैं यहाँ पे, इसके जस्ट नीचे ही मून कार्ड था। So I think destined partner हो सकते हो आप लोग एक दूसरे के लिए, जिनका मिलना तय होता है, ठीक है। सो ये यहाँ पे दिख रहा है मुझे। हायर अथॉरिटी जॉब में भी हो सकते हैं, जिस वजह से ये पर्सन फेमस है, नेम फेम है, या इनकी फैमिली बहुत ज़्यादा अच्छी हो सकती है, स्टेबिलिटी हो सकती है इस फैमिली में। सो यहाँ से क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए देख लेते हैं। The divine director, intervention and purpose की एनर्जी से divine intervention is occurring, know that you are being guided, happiness is your purpose. So खुशियाँ आपका पर्पस है गाइज। ओके, डिवाइन इंटरवेंशन आपके लिए अकर होते हुए दिख रही है यहाँ पे। महाअवतार बाबा जी की एनर्जीज हैं यहाँ पे। ओम मंत्रा चैंट करिए, आपको ये बोला जा रहा है। सोल एक्सपेंशन की भी एनर्जीज यहाँ पे आपके लिए आ रही हैं। Your consciousness is expanding, you understand the connections between all things. So आप अंडरस्टैंड समझ पा रहे हो चीज़ों के बीच में क्या कनेक्शन होता है, ठीक है, क्या कनेक्शन है। आपकी सोल एक्सपेंशन यहाँ पे होते हुए दिख रही है। एंड ब्रिगेड है, सो, यहाँ पे ब्रिगेड है, इनर स्ट्रेंथ आपको प्रोवाइड की जा रही है। ये जो पर्सन है आपके soulmate, ये आपको इनर स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने वाले हैं। आपके अंदर अगर फायर मिस है, ठीक है, मिसिंग है, सो आपके अंदर उस पैशन को भरने में हेल्प करने वाले हैं आपकी। एंड आपको ये मूव करवाएंगे आपकी होलनेस की तरफ। And recognise that you have the power. Okay, so आपको ये बोलने वाले हैं कि आपके अंदर पावर है, आप उसको यूज़ करना सीखो। आपको ये मतलब होता है ना, रिमाइंड करवाएंगे कि आप भी एक पावरफुल हो। लाइक भगवान राम ने बताया था जैसे, है ना, हनुमान जी को उनके अंदर पावर थी।
सो हॉरस है यहाँ पे, कॉस्मिक गेटवे की एनर्जीज है। Your thoughts are magnetic and powerful, miraculous changes are occurring. So miracles आपकी लाइफ में होते हुए दिखेंगे आपको। एंड सेरापिस पे है यहाँ पे, सेशन की एनर्जीज है, इन्फिनिटी का साइन मुझे दिख रहा है। So definitely balance is important here, balance create करो गाइस अपनी लाइफ में, okay. And move into your true self, यहाँ पे भी मूव बैक टू होलनेस है, ठीक है। यहाँ पे भी move into your true self, अपने ट्रू सेल्फ, आपकी सच्ची जो सेल्फ है उसकी तरफ देखने की कोशिश करिए, उसकी तरफ मूव करिए, okay. And rise above the darkness, the light is here. Darkness से बाहर निकलो एंड डार्कनेस से ऊपर उठो, एंड ऑल्सो लाइट, रोशनी आपकी तरफ आते हुए दिख रही है, ओके। सो यहाँ से मैं देख लेती हूँ गाइस आपके लिए ये पर्सन कब तक आने वाले हैं आपकी ज़िंदगी में, ओके। सो लास्ट में यहाँ पे आपके लिए देख लेते हैं कब तक आपके पार्टनर आपकी लाइफ में आ जाने वाले हैं। उससे पहले रीडिंग को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो। पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी है आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, ओके। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट पर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, ओके। कब तक होगी आपकी जो, सॉरी, कब तक आएंगे आपके soulmate, ओके, आपकी तरफ। सो यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज हैं, डेथ कार्ड, ओके। मैंने कहा ना आपकी लाइफ में हंड्रेड परसेंट चेंज आ जाने वाला है इस पर्सन के बाद, ओके। सो यहाँ पे अगेन एम्परर आ चुका है एंड यहाँ पे एम्प्रेस बैठी है गाइस, आप देख सकते हो एम्परर और एम्प्रेस, आपको आई थिंक दिख ही रहा होगा ना, emperor and empress. So hundred percent आप दोनों डिस्टेंट पार्टनर हो, मैंने बोला भी है कि आप दोनों डिस्टेंट पार्टनर हो सकते हो। सो डेफिनेटली आप दोनों का मिलना तय था, ओके, तभी आप दोनों मिलोगे। सो यहाँ पे यस, आप दोनों की, आपके पार्टनर जो आपके soulmate जिसको आप कह रहे हो वो आपकी तरफ कब तक आ पाएंगे, ये हो सकता है two month, three month, two days, three days and also two weeks और थ्री वीक्स एंड मंथ्स में भी जा सकते हैं एनर्जी। सो ये आपके लिए टाइमिंग इंपॉर्टेंट है, या फिर वन एंड हाफ ईयर में, ओके। सो ये एनर्जीज यहाँ पे मुझे दिख रही हैं एंड गाइस टू थ्री फोर, ओके, ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, ये मंथ्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, ओके। सो यहाँ पे ये चीज़ें दिख रही हैं आपके लिए। एनीवेज गाइस, अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो सो लाइक कर देना गाइस रीडिंग को। एंड यस, ये जो, जो भी आपके soulmate हैं ये बहुत बिजी रहने वाले हैं, ठीक है, अपने काम के ऊपर फोकस करने वाले हैं एंड इन्जॉय भी करेंगे आपके साथ, ओके, मिलके इंजॉयमेंट की भी एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं। एनीवेज अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye guys.